मेरा नाम है Priyanka, आप देख रहे हैं it's simple और आज की वीडियो में हम कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। तुम police से क्या सीख सकते हो? What can you learn from police? पहली चीज, इसे थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। मैं एग्जांपल दूंगी और तुम गेस कर सकते हो कि मैं यहाँ पे क्या लिखने वाली हूँ। ओके, तो पहली सिचुएशन, एक police की टीम को एक मुजरिम को पकड़ने जाना था और वो अपने सारे हथियार लेके चले गए। ऐसा कभी होता है? नहीं होता ना। सबसे पहली चीज़ क्या होती है? Solid planning. कोई भी टीम, चाहे वो police हो, बास्केटबॉल हो, फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, सबसे पहले गेम खेलने से पहले सबसे पहले जो चीज़ होती है वो होती है प्लानिंग। प्लानिंग के बेसिस पे ही सब कुछ होता है। उसी तरीके से तुम्हें भी हर काम करने से पहले एक सॉलिड प्लानिंग करनी चाहिए। तुम्हारे पास एक फुल प्रूफ तरीका होना चाहिए जिससे तुम अपने गोल्स को अचीव कर पाओ, अपने लक्ष्य को हासिल कर पाओ। दूसरा, एक police वाले ने ऑन ड्यूटी तीन मूवीज देखी लगातार। ऐसा होता है? नहीं होता है। तो यहाँ पे अब मैं लिखूंगी, एनी गेसेस? टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी लक्ष्य को, किसी भी गोल को अचीव करने के लिए। अगर तुम अपना टाइम सही से मैनेज नहीं कर सकते तो तुम फेल हो लाइफ में, क्योंकि जो समय की कीमत को नहीं समझेगा उसे समय कहीं का नहीं छोड़ेगा, क्योंकि वो कभी लाइफ में कुछ कर ही नहीं पाएगा। तुम्हें अपना टाइम सही से यूटिलाइज करना आना चाहिए और प्रॉपरली यूटिलाइज करना आना चाहिए। इसीलिए तुम्हारे पास एक प्रॉपर टाइम टेबल ज़रूर होना चाहिए। तीसरी चीज़,
तीसरी सिचुएशन, एक police वाले को पता था कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस की हियरिंग है कोर्ट में और उस दिन वो बहुत थका हुआ था, इसलिए उसने छुट्टी ले ली उस दिन की अपनी जॉब से। तो ऐसा होता है? नहीं होता ना।
मन, that is, तुम्हें अपने मन को कंट्रोल करना आना चाहिए। बार बार जब भी तुम पढ़ाई करना चाहोगे तुम्हारा मन तुम्हें भटकाएगा उस सही रास्ते से जो तुम अपनाना चाहते हो, क्योंकि जब भी तुम पढ़ाई के सही रास्ते पे जाओगे तब कुछ ना कुछ ऐसा होगा जिससे तुम्हारा मन कहेगा अभी पढ़ाई नहीं करते, बाद में कर लेंगे, और वो कल कभी आने वाला है नहीं, ये तुम्हें भी पता है। तो अपने मन को काबू में रखो। सही डिसीजंस लेने हैं तो दिल का भी और साथ में दिमाग का भी इस्तेमाल करना सीखो। This includes कि अगर तुम्हें बहुत ज़्यादा बोरियत हो जाती है पढ़ते पढ़ते तो तुम ऐसे कर सकते हो, टाइम टेबल में कुछ इस तरीके के चेंजेस कर सकते हो कि एक घंटे की पढ़ाई के बाद पंद्रह मिनट की ब्रेक या फिर आधे घंटे की ब्रेक भी ले सकते हो एक घंटे की पढ़ाई के बाद, एंड सो ऑन, जिससे तुम्हारा मन भी लगा रहे पढ़ाई में और तुम बड़ी आसानी से चीज़ें भी याद कर पाओ, जिससे तुम्हें ही आगे जाके हेल्प होगी। ठीक है, तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है।